आज के लेसन में वुडन ब्लॉक की हेल्प से batik को हम करेंगे। इसका एक बहुत ही कॉमन मिस्टेक है जो लोग करते हैं, जिसकी वजह से रिजल्ट्स जो हैं वो नहीं आते जो आने चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको वो रॉन्ग वे बताऊंगी जो कि मोस्ट कॉमन मिस्टेक होती है। मैंने अपने राइट साइड पे जो मेरे पास पॉट था उसके अंदर मैंने अपनी वैक्स को मेल्ट कर लिया है और मैं उसके अंदर डिप करके वुडन ब्लॉक को आपके सामने अभी इम्प्रेशन इसका दिखाऊंगी। तो एज यू कैन सी कि एक तो मेरा फैब्रिक भी साथ उसके स्टक हो रहा है और सेकेंडली बहुत ही डिम सा एक इम्प्रेशन है, ना होने के बराबर, ना मुझे नज़र आ रहा है और कैमरे में तो बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रहा। तो दोबारा ट्राई करके देखती हूँ। So again the result is same और इम्प्रेशन जो है वो बिल्कुल भी ठीक नहीं है। और अगर मैं आपको अपना वुडन ब्लॉक इस वक्त दिखाऊं जो कि मैं डिप करके बार बार इम्प्रेशन देने की कोशिश कर रही हूँ, तो आपको अगर दिखेगा कि जो वुडन ब्लॉक है उसके ऊपर सारी वैक्स जो है वो क्योर होके ब्लॉक पे लगी हुई है और जितने भी उसके अंदर कंटूर्स थे वो सब ब्लॉक हो गए हैं। कोई भी उसका इम्प्रेशन आ नहीं रहा, बल्कि एक वैक्स की थिक लेयर जो है वो ब्लॉक पे लग चुकी है। तो इन दैट केस ऑब्वियसली अब इसको उतारना होगा, स्क्रैच करना होगा। So this is a very wrong way. मैंने आपको जॉइंटिंग टूल के टाइम भी बताया था कि जब भी हमने किसी टूल की हेल्प से वैक्स को यूज़ करना होता है तो हमें सबसे पहले उस टूल को भी हीट अप करना होता है ताकि वैक्स और टूल की हीट जो है वो सेम हो, टेम्परेचर सेम हो। तो इन दैट केस अभी जो वुडन ब्लॉक का लेसन है उसके लिए मैं आपको अब बताऊंगी कि आपको अपने ब्लॉक को सिर्फ सबसे पहले हीट करना है। अगर उसका टेम्परेचर और वैक्स का टेम्परेचर ज़्यादा नहीं होगा और एक चीज़ ठंडी होगी और दूसरी गर्म होगी तो फिर आपका इंप्रेशन कभी भी नहीं आएगा। अब मैं अपना जो ब्लॉक है वुडन ब्लॉक उसको मैं थोड़ा सा स्टोव के पास लाके हीट कर रही हूँ। जलाना नहीं है, दूर रखना है। और अभी फ्लेम जो है वो इसलिए ये पकड़ रहा है और फ्लेम जो है वो ज़्यादा अच्छा सा बर्न होता हुआ दिख रहा है क्योंकि वैक्स है और वैक्स से हम कैंडल्स बनाते हैं। तो जो कैंडल सॉरी वैक्स होती है वो एड करती है फायर को, इसलिए ये आपको थोड़ा सा फ्लेम ज़्यादा नज़र आ रहा है। तो अब मैंने गर्म करने के बाद वैक्स में अपने वुडन ब्लॉक को डिप किया And now you can see कि कितना अच्छा वो इम्प्रेशन आ गया है, क्योंकि उसके जितने भी कंटूर्स थे वो ब्लॉक नहीं थे वैक्स की वजह से। दोबारा से मैंने वही स्टेप रिपीट किया है। बार बार इसको गर्म करना है हर इम्प्रेशन से पहले और फिर आपने इसको स्टैम्प करना है। लाइकवाइज मैं जो दूसरा मेरे पास एक है वुडन ब्लॉक, उसको भी मैं दिखा देती हूँ आपको कि उसको भी इसी तरह से पहले हीट करना होगा और हीट करने के बाद वैक्स में डिप करना है और डिप करने के बाद आपने इम्प्रेशन देना है। मेक श्योर कि जो वैक्स है वो भी आपकी स्टोव पर ही हो और वो मेल्टिंग टेम्परेचर उसका अचीव हुआ हुआ हो और वो बिल्कुल भी ठंडी ना हो। अगर आप उसको कांस्टेंट हीट देते रहेंगे तो वैक्स जो है वो बहुत अच्छा बिहेव करेगी और वो आपके ब्लॉक के साथ ना सिर्फ अच्छा लगेगी बल्कि एक अच्छा इम्प्रेशन भी देगी। So both of the things should be very hot और तब हमने काम करते जाना है। मैं जो हूँ हॉट वाटर डाई यूज़ कर रही हूँ जो दुपट्टा डायर्स के पास होता है। ये आपको वैसे तो डायर्स के पास इजीली मिल जाएगा, अदरवाइज़ ये कुछ लिमिटेड सी स्टेशनरी शॉप्स होती हैं जिनके पास क्राफ्ट्स का सामान होता है, उनके पास भी ये आपको मिल जाता है। मैं क्योंकि पिंडी इस्लामाबाद से चीज़ें लेती हूँ तो वसीम स्टेशनर्स पर ये अवेलेबल है, मैंने वहाँ से लिए हैं। अदरवाइज़ जो है वैसे कुछ ऑनलाइन पेजेस पर भी चेक कर लें कि पाउडर डाइज अगर उनके पास हैं, बट मेक श्योर कि आप उनसे ये पूछें कि जो पाउडर डाइज वो दे रहे हैं वो हॉट वाटर डाई है या कोल्ड वाटर डाई है, क्योंकि जो फाइबर रिएक्टिव डाइज होते हैं ये या तो हॉट वाटर में ऐड किए जाते हैं या कोल्ड वाटर में किए जाते हैं। आ, तो हर डाई जो पाउडर डाई होता है उसका आ, जो फॉर्मूला होता है वो आ, किस तरह के टेम्परेचर में जाके बेहतर बनेगा, उसके लिए आपको सेलर से इसकी इंफॉर्मेशन पूछनी होती है कि ये पाउडर डाई किस तरह के टेम्परेचर में जो है वाटर के ज़्यादा अच्छा काम करेगा। तो मैं अपना फोम ब्रश जो है वो यूज़ कर रही हूँ क्योंकि कुछ डिटेलिंग तो करनी नहीं है और जस्ट जो है वो बैकग्राउंड पेंट करना है। तो I am using my foam brush और उससे मैं जितने भी एरियाज़ हैं उनमें जनरस क्वांटिटी जो है डाई की वो बस मैं फिलअप करती जा रही हूँ। जहाँ जहाँ पर वैक्स होगी वहाँ पर वो वैसे ही नहीं लगेगा और जो छोटे छोटे से कंटूर्स हैं ब्लॉक डाई के तो वहाँ पर वो स्मॉल होल्स जो हैं वहाँ पर खुद ही से ये डाई जो है वो जाके तो फिलअप कर लेगा।
सो इट्स ऑलमोस्ट डन और अब मैं इसको न्यूज़पेपर की लेयर के बीच में रख के आयरन करूँगी। ऑब्वियसली जब डाई जो है वो पूरा ड्राई हो जाएगा तब। And then I show you final image कि ये किस तरह से वैक्स उतरने के बाद दिख रहा है। और वैक्स को आयरन करने के बाद दोबारा से बैक साइड से मैं silk को भी एक दफ़ा आयरन कर लूँगी।